स्वगत है आप सभी का एक और एपिसोड में मैं साइद खान और आप देख रहे हैं हकीकत इंडियन टीवी दोस्तो एद के बाद हिमाचल में जिस तरह से नफरती महाल खड़ा किया गया और जिस तरह से अलफ संखकों को टारगेट किया गया उसकी एक जहलक दिखाऊंगा मैं आपको और ये पूरे वीडियो में उस मामले की सच्चा ही बताऊंगा ओफिशल स्टेटमेंट के साथ किस तरह से जावेद की दुकान में एक भीड घुसी और उसके सारे गार्मेंट रोट पर फेक दिए गया पुलिस वहाँ पर तमाशबीन बनी रही पुलिस ने कोशिश की लेकिन पुलिस से नाकाम रही दरसल पूरा मामला ये था कि जावेद शामली कर रहने वाला है और हिमाचल के नाहन में गार्मेंट की एक दुकान चलाता है हजारों लोग हैं जो एक जगा से दूसरी जगा जाकर अलग अलग कान धंदा करते हैं या कोई छोटा मोटा व्यापार करते हैं इसी तरह से जावेद भी जो के उतरप्रदेश के रहने वाला है हिमाचल में गार्मेंट की दुकान चलाता है लेकिन ईद पर उसने खुरवानी की अपने घर शामली जाकर और उसका उसने डीपी पर एक फोटू लगाया उसके बार ये तस्वीर कुछ ऐसे तत्वों के लोगों को मार मार के हिमाचल देख बाहर निकालेगा मेरा आप सभी से आक रहा है कि आपके यहां कोई गाओं में कोई भी मुस्लमान सब्सकी ठाक बेटने के लिए आता फेरी वालाता है जिस घर में भी पहर का कोई मुस्लिम उठा था है भाई बंदीर से प्यार से कहो कि चला जाए अगर नहीं जाता है तो मार मार के हांसे बगाईए और हिमाचल में उन्हों ने ये अबबा वड़ाई के जाबेद ने नाहल में गवकशी की है लहाज़ यहाँ पर जितने मसलमान हैं उनको घरों से निकाला जाए उनसे घर खाली करे जाए उनसे दुकाने खाली करे जाए और कोई भी शख्स किसी भी मसलमान को ना तो किराय पे मकान दे और ना ही दुकान दे ये उतपात कई दिन तक चलता रहा आज ऑफिशल स्टेटमे रिया है कि पूरा मामला किया था दरसल उसने नाहल में कोई कुर्वानी नहीं की थी उसने उत्तर प्रदेश में घरा के कुर्वानी के थी उत्तर प्रदेश में भैस की बक्रे की कुर्वानी की इजाज़त है इस पर कोई अप्जिशन नहीं है पुलिस का स्टेटमेंट यह है कि उसने जिस जानवर की खुर्बाने दी उसकी वहां पर इजाज़त है यानि कि उसने कोई भी घलत काम नहीं किया है या पुलिस का ऑफिशल स्टेटमेंट जुनिए है कि इसमें जो अभी तक घास सित्त प्रकाश में कि यह कृटिगनद प्रशु नहींगी तो अग्यां जोजिए जो अगे प्रपाइगंडा वहां पर किया था वो बिल्कुल जूटा था बिल्कुल बेबुन्याद था लेकिन एक समाज को टार्गेट किया गया कुछ लोगों का सिर्फ यही काम है कई दिन तक उन्हें कोई मौका नहीं मिले वो परशान हो जाते हैं कि अब हम क्या करेंगे आखिर उन्हें किसी की डीपी पे एक तस्वीर मिल गई और उन्होंने उसकी दुकान के सारे कपड़े फिक दिये वहां पर उत्पाट मचाया और तमाम मसल्मानों को परशान किया और नफरती स्टेटमें आपके सामने आते रहते हैं आप सुचते हैं शायद ये सचाई है लेकिन बाद में उसकी सचाई का पता लगता है पता लगता है कि पूरा मामला फर्जी और जूटा था और दूसरा ये कि इन्वेस्टिकेशन का काम पुलिस का है ना कि पबलिक का पूरे समाज को दिया जाते हैं और तमाम मुसलमानों को टारगेट किया जाता है यहां के जो लोजवान साथी है जो दूसरी सर्स्तान में हैं हिंदू सर्स्तान से जुड़े वेस्ट रिस रिसा करूँगा कि नहान के अंदर ऐसा महन नादम है कि जिससे आपस आपसदारी खराब हो हम है और किस तरह से एक बोर्ड बैंक तयार किया जाता है दूस्तों जानकारी को ज़्यादा ज़्यादा लोगों में शेयर करें अगर आपकी संग्यान में कोई ऐसी बात आती है तो आप वहां जाके थाने में कंपलेंट दे पुलिस जाज करेगी और पुलिस उचे ते कारव कि एुलिए और कि दो